हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के शो में ऑफकोर्स हम देखने वाले आईपीएल की जो पहली मैच है, ऑफकोर्स तीन दिन अभी बाकी है, लेकिन फिर भी मैं आपको दस dream 11 की विनिंग टीम्स ऑलरेडी दिखा दूंगा। इससे ऑफकोर्स पहली मैच है चेन्नई वर्सेस बैंगलोर के बीच, जैसे कि मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और आप माई टीम पर जाके भी क्रिएट टीम कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे जाके मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान हो जाता है। और देख सकते हैं मैं दस टीमें ऑलरेडी बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं माई टीम पर क्लिक करके एक एक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ, किस किस को लेना है किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए इससे पहले कि वीडियो को शुरू करूँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। चलिए माई टीम पर क्लिक करते हैं, पहली टीम मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर देखें तो कीपिंग में तीन ऑप्शन है, ड्वेन कॉनवे है, अनुज रावत है और दिनेश कार्तिक है। तो इन तीनों में से आ, मतलब कार्तिक रावत और कॉनवे में से तीन में से मैं रावत के साथ जाना चाहूँगा। कॉनवे को मैं अनअवेलेबल होने की वजह से कोई किसी भी टीम में नहीं लूँगा। उसके बाद अगर बात करें तो ऑफकोर्स विराट कोहली को लेना ज़रूरी है, फाफ डुप्लेसिस को लेना ज़रूरी है, डैरी मिचेल चेन्नई की तरफ से आए तो मैं इनको ज़रूर लेना चाहूँगा, शिवम दुबे और ऋतुराज गायकवाड़, इस तरह से मेरी रहेगी बैटिंग लाइनअप जो कि काफ़ी तगड़ी हो सकती है। सिर्फ अगर आप डेरी मिचेल को ड्रॉप करते हैं तो वहाँ पे अजिंक्य रहाणे को आपको लेना होगा, लेकिन मुझे लगता है डैरी मिचेल का चांसेस थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं। अगर विदेशी प्लेयर अब कितने हैं वो हमें देखना होगा, उसके बाद समझेगा कि हमें रहाणे आएंगे या फिर डैरी मिचेल आएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा मैं कि चार ऑलराउंडर भी मैं इस टीम में ले रहा हूँ, जडेजा है, उसके बाद अगर देखेंगे मैक्सवेल, रचिन रविंद्रा, तो इस तरह से कैमरॉन ग्रीन, तो इस तरह से यहाँ पर देखेंगे तो मेरे पास चार ऑलराउंडर भी है और दीपक चहर जो है अकेले गेंदबाज मेरे पास रहने वाले हैं। मुझे लगता है यहाँ पर काफ़ी माथापच्ची होने वाली चार जो विदेशी प्लेयर है इसके लिए, चेन्नई के लिए खास करके, क्योंकि रचिंद्र रविंद्रा और डैरी मिचेल ये दो नए प्लेयर आए हैं और मोइन अली वगैरह तो ऑलरेडी है ही उनके पास। तो अभी डैरी मिचेल इसीलिए ले रहा हूँ, मुझे लगता है ऑलराउंडर बैट्समैन है और रचिंद्र रविंद्रा भी बैटिंग ऑलराउंडर है, तो इसी वजह इस वजह से मुझे लगता है ये दोनों ज़रूर प्लेइंग इलेवन में शामिल हो सकते हैं। ऑफकोर्स फाफ डुप्लेसिस ज़बरदस्त प्लेयर है तो इनको कैप्टन, और विराट कोहली भी हमें पता है अच्छे प्लेयर है तो इसीलिए वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों काफ़ी बढ़िया है, तो आप चाहे तो किसी और को भी कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं या फिर यहाँ पर भी उल्टा कर सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम पर चलते हैं। ऑफकोर्स पहली टीम आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीगों के लिए। तो यहाँ पर अगर बात करें तो दूसरी टीम में मैं दिनेश कार्तिक के साथ जाऊंगा एज अ विकेट कीपर अगर देखेंगे तो। इसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया अजिंक्य रहाणे के खेलने के चांसेस भी है, लेकिन काफ़ी मुश्किल है। विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, डेरिल मिचेल, शिवम दुबे और ऋतुराज गायकवाड़, तो यहाँ पे इस तरह से मेरी रहेगी दूसरी टीम। उसके बाद अगर देखेंगे तो विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर पाँच हो चुके हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ऑलराउंडर थोड़े कम करना चाहूँगा। रविंद्र जडेजा और मैक्सवेल दोनों को ही इस टीम में रखना चाहूँगा। डैरिल मिचेल और माफ़ कीजिएगा रचिंद्र रविंद्रा रविंद्रा को यहाँ पर थोड़ा ड्रॉप करना चाहूँगा। दीपक चहर, टॉपली और सिराज, इस तरह से मेरे पास तीन बंदे गेंदबाजी में रहेंगे ताकि मेरे गेंदबाजी भी अच्छी रह सके। दोस्तों और दस टीमें मैं ज़रूर पहले दिन देने की कोशिश करूँगा मैच के, तो वहाँ पे भी आपको पहले दिन रात को वीडियो मिल सकता है, तो ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से दूसरी टीम हो चुकी है। यहाँ पर मैक्सवेल को कैप्टन, ऋतुराज गायकवाड़ को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों एक अच्छा खासा बैट्समैन तो है, लेकिन बॉलिंग भी कर सकता है, जैसे कि उन्होंने पिछले साल भी की थी। और गायकवाड़ काफ़ी अच्छे ओपनर है, तो अच्छे विकेट, माफ़ कीजिएगा, अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, तो इसलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पर आ, मुझे लगता है इसी तरह से रखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हो चेंज भी कर सकते हैं। कुल मिला के टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी लीगों के लिए बेस्ट रहेगी, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए बेटर रहेगी। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तीसरी टीम पर हमें चलना है। तीसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं फिर से दिनेश कार्तिक के साथ ही जाऊँगा एज अ विकेट कीपर, क्योंकि सबसे ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन ज़्यादा मुझे लगता है यही है। Virat Kohli, Ajinkya Rahane, Faf du Plessis, Daryl Mitchell, इस तरह से चार बल्लेबाज फिर से मेरे पास रहने वाले हैं जो कि बेस्ट साबित हो सकते हैं। यहाँ पर पाटीदार भी रहेंगे, शिवम दुबे भी रहेंगे और गायकवाड़ भी रहेंगे मेरे पास, मतलब सात कुल मिला के मैंने यहाँ पर बैट्समैन लिए हैं। काफ़ी अलग टीम बनाने जा रहा हूँ मैं, लेकिन थोड़ी रिस्की भी साबित हो सकती है। रविंद्र जडेजा और मैक्सवेल दोनों को एज ए ऑलराउंडर ज़रूर रखना चाहूँगा मैं, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों को ड्रॉप करना थोड़ा मुश्किल साबित हो सकता है। उसके बाद पथिराना, और यहाँ पर गेंदबाजी में कोई और ऑप्शन मेरे पास नहीं रहेगा, लेकिन पथिराना के साथ मैं ज़रूर जाऊँगा। और यहाँ पर अब डैरिल मिचेल हो, शिवम दुबे है, ये आपके बॉलिंग ऑप्शन भी बन सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने ऐसा किया है। विराट कोहली को कैप्टन और अजिंक्य रहाणे एक सरप्राइजिंग वाइस कैप्टन मैं बनाने जा रहा हूँ, ताकि अगर ये सच में अच्छा कर जाए तो ग्रैंड लीग आपकी हो जाए। तो यहाँ पर कुल मिला के टीम अच्छी खासी है, लेकिन बढ़िया है तो ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग के लिए ज़रूर इस टीम को यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम देने की पूरी कोशिश की है मैंने। यहाँ पर तीसरी टीम हो चुकी है, तो चौथी टीम पर चलते हैं।
अब चौथी टीम में फिर से दिनेश कार्तिक के साथ जाऊंगा, अगर आप चाहे तो किसी और के साथ भी जा सकते हैं। अनुज रावत ही ऑप्शन है आपके पास। उसके बाद Virat Kohli, Faf du Plessis, Daryl Mitchell और ऋतुराज गायकवाड़। इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन मेरे पास रहने वाले, लेकिन इस बार चार ही रखूंगा। इस बार मेरे पास तीन ऑप्शन है ऑलराउंडर्स में। जडेजा ऑफकोर्स रहेंगे, मैक्सवेल ऑफकोर्स रहेंगे, रचिंद्र रविंद्रा को वापस यहाँ पर लेना जा रहा हूँ मैं। तो इस तरह से तीन बेस्ट ऑलराउंडर्स को यहाँ पर लेने जा रहा हूँ। उसके बाद सिराज है, महेश तीक्षणा को हम आ, मतलब ड्रॉप नहीं रख सकते, पथिराना भी है। तो इस तरह से यहाँ पर काफ़ी मुश्किल है चेन्नई के लिए, क्योंकि डैरी मिचेल है, रचिंद्र रविंद्रा है, महेश तीक्षणा है और पथिराना है। इस तरह से मैं जा रहा हूँ इन चारों के साथ, और अगर ये चार रहते तो मोइन अली का पत्ता कट हो सकता है। तो इसीलिए मैं आपको हर एक ऑप्शन बताना चाह रहा हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। तो आप देखती देखिए, अगर कोई ड्रॉप होता है तो आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, वहाँ पे मैं आपको ज़रूर बता दूंगा कि कौन ड्रॉप हुआ है और उसकी जगह पे कौन टीम में आया है। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। इस पर डेरी मिचेल को कैप्टन, फाफ डुप्लेसिस को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि दोनों बेस्ट है दोस्तों और दोनों आप ज़रूर सा, साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। यहाँ पे एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा, डैरी मिचेल बॉलिंग भी डाल सकते हैं, तो इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ। फाफ डुप्लेसिस सिर्फ बैटिंग करते हैं, तो इसीलिए वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। फिर भी अगर आपको लगता है तो उल्टा भी कर सकते हैं या फिर चेंज भी कर सकते हैं। ऑफकोर्स टीम अच्छी है तो ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी लीगों के लिए बेस्ट साबित हो सकती है। फिर भी अगर आपको लगता है तो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। पांचवी टीम पर हमें चलना है। अब पांचवी टीम की अगर बात करूँ तो मैं फिर से यहाँ पर चेंजेस शुरू कर, कर रहा हूँ, क्योंकि सेम टू सेम टीम हर मैं बनाऊंगा तो आपकी एक भी टीम अगर अच्छी नहीं पड़ती है तो सभी टीमें पिट जाएगी। तो इसीलिए मुझे आ, हर टीम में मैं कुछ ना कुछ चेंजेस करता रहता हूँ, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है और आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। इस बार अगर आप देखेंगे तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ विराट कोहली और ऋतुराज गायकवाड़ दो ही बल्लेबाज रहने वाले, जिसके बाद मेरे पास रविंद्र जडेजा, मैक्सवेल और रचिंद्र रविंद्रा तीन ऑलराउंडर भी रहेंगे। तो अब गेंदबाजी में देखेंगे, क्योंकि मैंने अभी तक गेंदबाजी में ज़्यादा कुछ गेंदबाजों को चांस दिया नहीं था। यहाँ पर आर टोपली, फर्ग्यूसन, मोहम्मद सिराज, महेश तीक्षणा और पथिराना, इस तरह से मेरे ख्याल से पांच गेंदबाज अगर आप लेते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। काफ़ी बढ़िया टीम है, लेकिन उतनी ही रिस्की है, तो इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। अब बात करते हैं कैप्टन की, तो यहाँ पर रविंद्र जडेजा को कैप्टन, विराट कोहली को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, कोहली को कैप्टन, जडेजा को वाइस कैप्टन। लेकिन जडेजा एज गेंदबाज तो विकेटें ले ही सकते हैं, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर चौके छक्के मारते हैं, तो इसलिए इनको बैटिंग ऑर्डर में ऊपर भी भेजा जा सकता है, तो इसीलिए इनको मैं एज अ कैप्टन बना रहा हूँ। लेकिन आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं। ऑफकोर्स टीम अच्छी है लेकिन रिस्की है, तो ऑफकोर्स ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, छठी टीम पर चलते हैं।
अब छठी टीम की बात करूँ तो अब पिछले साल ऐसा हुआ था दोस्तों कि मैंने कई बार धोनी को लिया नहीं था एक भी टीम में, लेकिन एक दो बार धोनी ने सबसे ज़्यादा पॉइंट दिए थे। तो यहाँ पर एक टीम में मैं कम से कम धोनी को ज़रूर रखना चाहूँगा, क्योंकि एंड में आते चौके छक्के मार देते हैं और काफ़ी खतरनाक स्ट्राइक रेट रखते हैं और स्टंपिंग या रन आउट या कैचिंग के तो धोनी के बाहर मतलब कोई तोड़ नहीं है। तो यहाँ पर ये भी पॉइंट दे सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं दे सकते, तो इसलिए यहाँ पर उनको लूँगा। Virat Kohli, Faf du Plessis, Daryl Mitchell, यहाँ पर तीन मेरे पास अच्छे खासे बंदे हैं as a batsman. Jadeja, Maxwell, Moeen Ali को मैं यहाँ पर ज़रूर लेना चाहूँगा। अगर रचिंद्र रविंद्रा या डैरी मिचेल में से एक नहीं खेलता तो मोइन अली खेल सकते हैं, तो यहाँ पर ये एक चेंज रह सकता है। रचिंद्र रविंद्रा और कैमरन ग्रीन, इस तरह से पांच ऑलराउंडर के साथ मैं जाऊँगा। और अगर पथिराना नहीं खेलते तो मोइन अली यहाँ पर इन कर सकते हैं। तो इस यहाँ पर एक आपको ज़रूर बता दूं, छठी टीम में एक चांस, एक ज़रूर चेंज होने के चांसेस है। यहाँ पर मैं जोसफ, अल्जारी जोसफ और पथिराना, इस तरह से दो गेंदबाजों को यहाँ पर लेने वाला हूँ, जो कि बेस्ट साबित हो सकते हैं आपके लिए। तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से मैंने किया है। तो रचिंद्र रविंद्रा को कैप्टन और कैमरून ग्रीन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, जैसे कि ग्रीन को कैप्टन और रविंद्रा को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, क्योंकि दोनों ऑलराउंडर है। बैटिंग तो ज़बरदस्त है ही दोस्तों दोनों की, लेकिन गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो इसलिए उल्टा भी करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ये टीम मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए बेस्ट टीम साबित हो सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। और ऑफकोर्स मैंने सातवीं टीम कैसे बताई बनाई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अब सातवीं टीम में मैं फिर से सबसे ज़्यादा लोगों ने जिन्हें पसंद किया है वो है Dinesh Karthik as a wicket keeper, तो इसीलिए उनको ले लूँगा। Virat Kohli, Faf du Plessis, Daryl Mitchell मेरी सबसे ज़्यादा पसंद रहेंगे, क्योंकि तीनों बेस्ट बैट्समैन है। उसके बाद जडेजा है, मैक्सवेल है, रविंद्रा है और कैमरून ग्रीन है। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर लेने जाऊंगा मैं, ताकि आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट मिल सके। लॉकी फर्ग्यूसन, मोहम्मद सिराज और पथिराना, इस तरह से तीन गेंदबाज भी मैं इस टीम में रखूंगा, ताकि मेरी गेंदबाजी भी मजबूत रहे, मेरी बैटिंग भी मजबूत रहे, मेरे ऑलराउंडर्स भी मजबूत रहे और मेरा विकेट कीपर भी अच्छा रहे। तो यहाँ पर आप चाहे तो कोई भी एक चेंज कर सकते हैं, जैसे दिनेश कार्तिक के जगह पर अनुज रावत या फिर धोनी को ले सकते हैं, डैरी मिचेल या फिर रचिन रविंद्रा में से किसी एक को ड्रॉप करके किसी और को भी ले सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है टीम अच्छी खासी बनी है और कैमरून ग्रीन को कैप्टन, तो वही रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, ताकि आपको यहाँ पर भी डबल पॉइंट मिल सके बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, क्योंकि ये दोनों भी अच्छी खासी बैटिंग भी करते हैं और बॉलिंग भी कर लेते हैं। चलिए ये टीम भी अच्छी खासी है, लेकिन फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ, क्योंकि थोड़ा रिस्क है तो फिर स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं, आठवीं टीम पर चलते हैं।
अब आठवीं टीम में मैं फिर से अनुज रावत के साथ जाना चाहूँगा, ताकि अगर वो आ जाए तो वो शायद ओपनिंग कर सकते हैं बेंगलोर के लिए। उसके बाद विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, ऋतुराज गायकवाड़, इस तरह से तीन बल्लेबाज रहेंगे। रहाणे के चांसेस मुझे थोड़े कम लग रहे हैं, लेकिन फिर भी प्लेइंग इलेवन में शामिल हो सकते हैं। रहाणे और दुबे ये अगर खेलते तो आप इन दोनों को ज़रूर टीम में शामिल कर सकते हैं। उसके बाद मैक्सवेल, रविंद्र, रचिंद्र रविंद्रा और कैमरून ग्रीन। तो यहाँ पर एक और थोड़ा अजीब फैसला कहेंगे, लेकिन मैंने रविंद्र जडेजा को ही ड्रॉप कर दिया, क्योंकि दोस्तों बैटिंग में शायद थोड़ा नीचे आएंगे, क्योंकि काफ़ी ऑप्शन है अब यहाँ पर इनके पास, चेन्नई के पास। तो सिर्फ गेंदबाजी के लिए मैं उनको मतलब लेना नहीं चाहता, क्योंकि यहाँ पर ये तीनों अगर देखें तो तीनों को बल्लेबाजी तो आने ही वाली है, लेकिन गेंदबाजी में आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। उसके बाद आर टॉपली, सिराज और महेश तीक्षणा इस तरह से। और चौथे जो गेंदबाज के ऑप्शन अगर बात करें तो महेश माफ़ कीजिएगा पथिराना है, तो इस तरह से पथिराना भी रहेंगे। तो चार गेंदबाज मेरे पास है ऑलरेडी और मेरी टीम भी काफ़ी अच्छी बन गई है। ऑफ कोर्स अच्छी टीम है, लेकिन थोड़ी रिस्की है, तो ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए तो ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आप यूज़ करेंगे तो बेहतर फ़ायदा होगा। यहाँ पर एक और शॉकिंग है कि रहाणे को मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ और मैक्सवेल को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। रहाणे ज़्यादा लोग इन पर भरोसा नहीं करेंगे, लेकिन रहाणे पिछली आईपीएल अगर शुरुआत में जिस तरह से खेले थे उस तरह से अगर खेल जाते हैं तो ग्रैंड लीग जिताने में काफ़ी बड़ा हाथ इनका रहेगा, तो इसीलिए इनको कैप्टन ज़रूर बनाएगा। मैक्सवेल बैटिंग करेंगे, बॉलिंग भी करेंगे, तो इसलिए वाइस कैप्टन बना रहा हूँ इस टीम को भी। मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीगों के लिए खेलना बेटर रह सकता है। चलिए अब इस टीम को क्लोज करते हैं। नौवीं टीम पर चलना है हमें। नौवीं टीम में फिर से दिनेश कार्तिक को ले लूंगा, फाफ डुप्लेसिस, डेरी मिचेल और शिवम दुबे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मुझे लगता है समझ में आ चुका होगा, विराट कोहली को मैंने ड्रॉप किया है, लेकिन हो सकता है विराट कोहली शुरुआत में काफ़ी दिनों से प्रैक्टिस नहीं है तो अच्छा ना खेले, और अब ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि लोग विराट कोहली को ड्रॉप करेंगे, और अगर वो आप ड्रॉप करते हैं और सच में फेल हो जाते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होने वाला, आपको होने वाला। तो इसीलिए एक आध टीम में आप इस तरह का डिसीजन ले सकते हैं जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। हाँ, उल्टा भी पड़ सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर अच्छा पड़ जाता है तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। उसके बाद Jadeja, Maxwell, Rachin Ravindra, Cameron Green, ये चारों ऑलराउंडर तो मेरे पास फिर से रहने वाले। शार्दुल ठाकुर को मैं ज़्यादा टीमों में ट्राई नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है ये बंदा मतलब फॉर्म में तो है लेकिन ठीक ठाक है, अगर आप चाहें तो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं एक आधी टीम में ट्राई करूंगा लॉकी फर्ग्यूसन और पथिराना, इस तरह से तीन गेंदबाज मेरे पास रहने वाले। तो कुल मिला के टीम तो अच्छी है। दुबे को कैप्टन, रचिन रविंद्रा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, मतलब थोड़ा अजीबोगरीब जोड़ी ज़रूर कहेंगे आप, लेकिन अगर सच में ये टीम अच्छी पड़ जाती है ना तो हंड्रेड परसेंट आपको ग्रैंड लीग ज़रूर जिता सकती है। ऑफकोर्स मैं ये टीम सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं। दसवीं और आखिरी टीम हमको देख लेनी है किस तरह से हमने बनाई है।
अब दसवीं और आखिरी टीम पर चलते हैं तो यहाँ पर Dinesh Karthik, Virat Kohli, Faf du Plessis, Shivam Dube और ऋतुराज गायकवाड़। मतलब यहाँ पर अगर आपको बताऊँ ना दोस्तों तो ये हंड्रेड परसेंट खेलने वाले प्लेयर मुझे लग रहे हैं। फिर से यहाँ पर डैरी मिचल और रचिन रविंद्रा में से अगर कोई कौन खेलता है ये थोड़ा मुश्किल फैसला है, तो इसलिए मैंने इस टीम में कोई रिस्क नहीं लिया है। रविंद्र जडेजा, मैक्सवेल और रचिन रविंद्रा और कैमरून ग्रीन, तो इस तरह से चार यहाँ पर ऑलराउंडर लिए हैं। उसके बाद दीपक चहर और मोहम्मद सिराज दो अच्छे गेंदबाज भी लिए। तो यहाँ पर कोई भी ज़्यादा रिस्क नहीं लिया है मैंने, जो बेस्ट टीम बन सकती है वो बेस्ट टीम बनाई है। और गायकवाड़ को कैप्टन, दुबे को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक अच्छा खासा ओपनर है, बैटिंग कर सकता है और एक अच्छा खासा बैटिंग तो कर ही सकता है, स्ट्राइक रेट खतरनाक रख सकता है और ज़रूरत पड़ने पर धोनी उन्हें गेंदबाजी भी सौंप सकते हैं। तो इसीलिए वाइस कैप्टन या कैप्टन कुछ भी आप उसे उन्हें बना सकते हैं। कुल मिलाकर टीम मुझे काफ़ी बेहतर लग रही है। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी लीगों के लिए बेस्ट टीम साबित हो सकती है। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग की न्यूज़ कीजिएगा। तो आई होप मैंने पूरी ईमानदारी से दस अच्छी टीमें देने की कोशिश की, जैसे कि मैंने पहले भी बताया। और दस टीमों का एक और वीडियो मैं ज़रूर लाऊंगा, तो वो पहले ही दिन लाऊंगा मैच के। आई होप वीडियो ज़रूर आपको पसंद आएगा। थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो बता सकूँ किसे ड्रॉप किए गए, उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। और साथ ही साथ कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट भी शेयर कर सकता हूँ ताकि आपको और भी फ़ायदा हो। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।